असलाम एकुम स्टूडेंस इन दिस लेक्चर वी डिसकस अबाउट हाउट तो सॉल्व ओडी विद लीज मीट्री करना है तो हम चलते हैं एक्जाम्पल की तरफ ता कि आप लोग इजीली से समझ सके यहां पर हमारा में टोपिक है how to solve OD with least matrix यहां पर हमारे पास example है कि हमारे पास OD equation दी गई है has least matrix whose tangent vector failed is और हमें tangent vectors given है यहां पर एक बात note करनी है आपने कि हमने previous lecture में जब canonical coordinates find out के तो उसमें हमने S को find किया S के हमारे पास two formula से एक था integration with respect to x divide में xy था और integration अगर with respect to y है तो divide में हमारे पास eta था ठीक है eta का function था तो यहां पर students हमें xy की value जो है वो y variable में दी गई है और eta की value हमें x variable में दी गई है तो यहां पर जो है वो कैसे आप लोगोंने formula का use करना है वो हम इस example में देखेंगे जो के important बात है और बहुत ही एहम बात है जिसको आपने दिहान से समझना है ठीक है तो students यहां पर उन्होंने हमें एक order equation दी है और tangent vector हमें given है तो जब भी हमने किसी ordinary differential equation को solve करना है यहां में इस तरह का question आए कि ordinary differential equation का आपने exact solution find करना है यह general solution find करना है यह फिर invariant solution find out करना है उसका क्या method है यह इस example में आपनोंने देखना है कि किस तरह हमने example solve की और कैसे हमने general solution find किया ordinary differential equation का तो solution के तरफ चलते हैं सबसे पहले हमने यह करना है कि हमें tangent vector given है तो हमने canonical coordinates find out करने है तो सबसे पहले जब हम r canonical coordinate को find करना चाते हैं तो हम उसका formula use करेंगे जैसे कि यहाँ पर लिख है the characteristic equation r is dy by dx is equal to eta by x यह माँ पस r find करने का formula है equal to हमने यहाँ पर eta की value put की 4x and divide में हमाँ पस xy की value है y then हमने इस equation को rearrange कर लिया y dy equal to minus 4x dx ठीक है then change करने के बाद हमने integral लिया है both side integral लिया है यहाँ पर हमाँ पस integration of y होगी with respect to y y square by 2 equal to minus 4x square by 2 plus c square by 2 and constant की value भी सीधर हम write on कर देंगे ठीक है तो यहाँ पर देखें y square by 2 equal to minus 4x square plus c square by 2 and 2 यहाँ पर जो यह वो खतम हो जाएगा then y square equal to minus 4x square plus c square यहाँ पर हमने c square की value निकालने होती है मतलब के constant c की value निकालने है तो उसकी value निकालने के लिए हम क्या करेंगे 4x square को इदर ले जाएगे y square plus 4x square and c square की value यह आजाएगे then हमने square कतम करना है क्योंकि हमें c की value चाहिए तो both side हम क्या ले लेंगे square root ले लेंगे तो यह हमारे पस c की value आजाएगी जब हमारे पस constant की value आती है mean to say हमारे पस r canonical coordinate की value आगिए है तो यहाँ पर हमने r की value find out कर ली अब students हमारे पस जो basic बात ही कि हमने r की value find out करनी है वो r की value तो हमारे पस आ गया है लेकिन हमने next जो s find out करना है second canonical coordinate जो find करना है उसके लिए हमारे पास formula जो है वो हमारे पास है s is equal to integral dx by xi xy and rx r is equal to rxy ठीक है प्रीविस वीडियो में मैंने ये कहा था कि आप लोग example में देखोगे कि इस formula को कैसे use करने है ठीक है तो यहां पे जो हमारे पास s is equal to dx by xi है तो हमें जो xi की value दी गई है वो minus y मतलब के y variable में इसकी value दी गई है लेकिन integration with respect to x है लेकिन xi की value जो वो y में दी गई है तो उसके लिए हम यह करेंगे कि हमारे पास जो r की value आएगी उस value में से हम y की value निकाल लेंगे then y जो है वो depend करेगा rx पर जब y depend करेगा rx पर तो then हम यहां पे y की value को put कर सकते हैं ठीक है तो हमने क्या किया हमने हमारे पास जो xi की value थी y variable में थी और अगर हम eta वाला formula यूज करें तो eta की value 4x 4x square mean to से x variable में थी तो ना ही हम वो वाला formula यूज कर सकते हैं eta वाला ना ये वाला कर रहे हैं तो इसलिए उन्होंने यहां पे उन्होंने बताया कि rx पर depend कर सकती है value अगर हम y की value इसमें से निकाल लें तो वो rx पर depend करेगी rx पर depend कर रही है तो देन हम यहां पे क्या y की value को put कर देंगे तो इस तरह हम s को find out कर सकते हैं ठीक है students तो ये थी main बात कि जब आप लोग के पास इस तरह की value आजे mean tangent vector जो इस तरह दिये गे हैं कि x i की value y में है और eta की value किस में आ रही थी eta की value 4x square mean x variable में आ रही थी जब इस तरह की value given होंगी tangent vector की तो देन आप लोगोंने इस formula को use करने है और इस formula को use करने के लिए आप लोगोंने जो r की value find की है उसमें से आप लोगोंने y की value निकाल लेनी है और इस y की value को आप लोगोंने यहां पे put कर देना है next देखे हमने values को put कर दिया अब हमने integral लेना है dx by under root r square minus 4x square तो अगर आप integration ले रहे हैं तो आपको पता है अगर इस तरह की form बन जाए 1 by a square minus b square under root में इस तरह की चीज़ बन जाए तो इसकी integration क्या होती है एंगल का half cause inverse 2x by r और next उन्होंने लिखा है कि 1 by 2 cause inverse 2x by r किसके equal है 1 by 2 quote inverse 2x by y इस तरह value लिखी है इसका answer और ने s का जो है विस तरह लिखा है तो next हम ये देखते हैं कि ये वली चीज़ कैसे इसके equal हो सकती है ठीक है हमने ये देखना है कि हमारे पस 1 by 2 cause inverse 2x by r is equal to 1 by 2 quote inverse 2x by y के कैसे equal है ठीक है तो ये देखने के लिए सबसे पहले हम ये कहते हैं कि यहां से अगर हम 1 by 2 and 1 by 2 को cut कर दें तो हमारे पस क्या equation बनती है cause inverse 2x by r is equal है quote inverse 2x by y हमने ये लेट किया कि theta is equal to cause inverse 2x by r है और यहां से हमारे पस cause theta की value y 2x by r जैसे कि first year में आप लोगों ने ये पढ़ा था कि अगर आपको एक trigonometric function की value given है तो देन आप बाग की सारी trigonometric function की values को find करते थे by pathagoras theorem तो वो ही theorem जो है यहां पर use हुआ है और हमने बाग की trigonometric functions की values को find करना है और देन हमने देखना है कि किस तरह हमारे पास ये left hand side equal to right hand side है जैसे कि हमने ऐसकी value find out की तो हमारी value जी हो है वो cos inverse 2x by r में आई थी लेकिन हमने क्या किया यहां से trigonometric function की value find out की और हमने कहा कि 2x by r में जो value है वो किसके equal आ जाएगी cos inverse 2x by y के equal आ सकती है तो जी students अब हमने ये देखना है कि किस तरह हुआ तो सबसे पहले हमने क्या कहा हमने cos theta equal to 2x by r की equal कहा है और cos theta का oled क्या है second theta second theta की क्या value होगी r by 2x ठीक है यहां से next हमने 10 theta की value find करनी है तो 10 theta equal to है under root second square theta minus 1 की यहां पे हमने second theta की value put की and उसका square root लिया then उसे हमने इसे then हमने इस तरह से solve out किया next देखें जी अगर 10 theta की value under root r square minus 4x square by 2x है तो हमाई पास cos theta की value क्या होगी 2x by under root r square minus 4x square तो हमाई पास यहां पे cos theta की value भी आ गए यहां से हमने कहा कि हमाई पास 2x by under root r square minus 4x square है हमने canonical coordinate r की value find की उसमें से हमने y की value find की थी ठीक है y की value निकाली थी तो हमाई पास आया थी under root r square minus 4x square तो यह किसके equal है यह हमाई पास y के equal है तो हमने यहां पे y put किया then हमने कहा कि हमाई पास क्या value आई है co theta equal to 2x by y तो हमाई पास यहां पे theta की value अगर हम find करें तो हो code inverse 2x by y हो जाएगी तो यह हमाई पास equation 2 हो जाएगी जैसे हमने equation 1 let की ठीक है यहां पे और यहां पे हमाई पास equation 2 यह आई है ठीक है अब जब हम इन दोनों को compare करेंगे तो हम यह कहेंगे कि cos inverse 2x by r is equal है code inverse 2x by y and 1 by 2 cos inverse 2x by r किसके equal हो सकती है 1 by 2 cos inverse 2x by y के तो इस तरह हमने जो यह value को find out कर लिया finally हमें canonical coordinates r और s की values में लगी है अब हमने क्या करना है हमने given odd equation को reduce करना है ds by dr equal to minus r form तो जब भी किसी odd equation का solution find out करना होता है तो हम क्या कौन सा formula यूज़ करते हैं हम सबसे पहले यह देखने then हम उस formula में values को put करेंगे and then हम general solution of given odd find out कर लेंगे जी students तो हम formula यूज़ करेंगे ds by dr equal to sx plus wxy sy over rx plus wxy r यहां पर हमारे पास sx का मतलब हमारे पास जो canonical coordinates s find out 2s की value जो हमने निकाल दी है उस value का हम derivative ले ले लेंगे with respect to x and with respect to y and r का with respect to x and with respect to y derivative ले ले लेंगे और यहां पर हम put करेंगे और wxy का मतलब है हमारे जो given ordinary differential equation है वो हमने यहां पर put कर देने है then हम यह से solve करना है और हमने equation को reduce करना है तो सबसे पहले हमने क्या क्या हमने chronical coordinate r or s find कर लिए अब उन values का हम derivative लेंगे जैसे हमने यहां पर s का derivative लिया है with respect to x तो हमारे पास with respect to x derivative आजाएगा और with respect to x हमारे पास value आएगे minus y by y square plus 4x square and with respect to y जब हम इस value को derivative लेंगे तो x by y square plus 4x square derivative आज़ेगा ठीक है यहाँ पर हमने r का derivative लिया with respect to x and with respect to y जब हमाई पस नी values आ गई तो हमने simply क्या करना है हमने इस formula में value को put कर देना है next students यहाँ पर हमने simply values को put कर लिया यहाँ पर आपके पास 4x square plus y square common आ रहा ठीक है और यहाँ पर आपके पास under root 4x square plus y square common आ रहा यहाँ आपके उन्हें common ले लिना है और बाकी सारी values जो यहाँ पर assets आ जाएंगे ठीक है next देखें हमने यह किया कि यहाँ पर हमाई पस जो common values थी वो solve out हुई है और हमाई पस यह equal है 1 over under root 4x square plus y square यह किस तरहाँ जब आपके पास 4x square plus y square value है ठीक है over में आपके पास under root 4x square plus y square value है तो इसकी value क्या है 1 और इसकी क्या है under root की value क्या होती है 1 by 2 तो जब आप इस value को निची ले जाएं ठीक है तो आपके पास जो power होगी 4x square plus y square की जो power होगी वो 1 by 2 minus 1 होगी तो जब आप यहां से 1 minus 2 करेंगे तो minus 1 by 2 आएगा तो आपके पास यह over में value आ जाएगी under root की 1 over under root 4x square plus y square इस तरह यह solve out होई है ठीक है आप लोगोंने next यह करना है कि solve out करने के बाद 1 over under root 4x square plus y square value लिखनी है और यह आपके पास बाकी सारी जो values का आपने LCM लेकों से solve out किया है और यह open value होगी है ठीक है तो आप लोगोंने जो value cutting होती थी वो cutting कर ली है और आपके पास last be given answer आजाता है minus y square plus 4x square whole power square and under root and y square plus 4x square यह value आपके पास आगी आपने यह दिखा यहाँ पे कि DS में DR is equal है minus under root 4x square plus y square ठीक है यहाँ पे यह वाली value इस value से cut जाएगी then आपने इन दोनों value को जब solve करना है तो आपके पास minus under root 4x square plus y square value हो आजाएगी as it is आपनों ने इन दोनों को solve करना है जैसे यहाँ पे one power रह जाएगी इसकी power one by two होगी और जब power जो है उपर जाएगी तो आपके पास जो value आएगी वो minus under root 4x square plus y square हो then आपके पास यह जो value है यह आपके पास आर्क equal है जो हमने previous R की value फाइंड की य की value निकाल ली वो सीन जो है जो क्रोनिकल कोडिनेट में आपने आर की value फाइंड की यह वैल्यूस आर के equal है तो दर हम इसे लिते हैं आर के equal तो यह हमारी ओडी को यह reduce हुई है ds by dr equal to minus r form में यहाँ पे हमने क्या किया हमने ds is equal to minus r dr लिख दिया ठीक है नेक्स आपने इसका क्या लिया है integration की है both side जब आप both side integration करेंगे तो derivative integration से कटके s रह जाएगा equal to r square by 2 plus c आपके पास integration आजाएगी देन आप लोगोंने क्या करना है s की value को put कर देना है जो अपने find की थी यहाँ पे r की value put कर देनी है ठीक है अब हमने s और r canonical coordinate जो find की थी उनकी value यहाँ पे put कर देनी है और हमारे जो general solution होगा वो x y की form में होगा ठीक है तो then आप लोगोंने इसको solve out करना है solve करने के पाद आपके पास जो equation आएगी वो कुछ इस तरह की होगी और last पे आपके पास general solution आजाएगी ठीक है यह हमारे पास जो general solution आया है यह हमारे पास ordinary differential equation का general solution आगा है तो यह एक method था कि कैसे given order का general solution find out करना है ठीक है ordinary differential equation थी और आप लोगोंने इसका general solution find करना था और आपको tangent vector given थे with least matrix ठीक है तो tangent vector से आप लोगोंने canonical coordinate find किये और then आप लोगोंने formula यूज किया जिससे आपनी equation को reduce किया r की form में और then आप लोगोंने r और s की value उसको put करके उसे xy form में जोबर general solution को find out कर लिया तो इस तरह एक method है in least matrix कि कैसे आप लोग एक OD equation को solve करते हो with least matrix next students देखें इसी तरह आपके पास एक example है जिसमें उन्होंने एक ordinary differential equation इस form में दी हुई है और with least matrix उन्होंने का है of the form least matrix की form इस तरह किया अगर question इस तरह आ जाता कि OD दी है और least matrix दी है ठीक है और हमने OD को solve करना है तो उसके लिए हम इस least matrix से tangent vector को find करेंगे then tangent vector से हम canonical coordinates को find करेंगे और then हम जो है ordinary differential equation को reduce करेंगे formula यूज करके and then हम इसका general solution find कर सकते हैं या exact solution find out कर सकते हैं तो इस example को आप लोने solve करके देखना है कि कैसे आप इस method को apply करेंगे और equation को solve करेंगे